Hello student, Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कक्षा बारहवीं, विषय प्री बोर्ड, सॉरी विषय इतिहास, प्री बोर्ड परीक्षा 2021-22 का ये वीडियो हम आप लोगों के लिए लेके आ रहे हैं। कला संकाय में ये अंतिम सब्जेक्ट है। हमने कला संकाय के हिंदी, अंग्रेजी, इतिहास, अर्थशास्त्र और भूगोल के, सॉरी इतिहास का तो मैं दे ही रहा हूं, अर्थशास्त्र, भूगोल और राजनीति के वीडियो भी हम हमारे यूट्यूब चैनल पर डाल चुके हैं। अगर आपने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है और अगर आपको जरूरत लग रही है तो आप उनको वीडियो को जरूर देखें। और अगर आपने लिख भी लिए है, पेपर हल भी कर लिए, तो भी एक बार हमारे सारे वीडियो जरूर देखें। आपको बहुत सटीक और छोटे आंसरों के साथ हमने वो सारे वीडियो दिए हैं। ये है कि इतिहास में थोड़ा आंसर बड़े होंगे क्योंकि इतिहास में आंसर जो होते हैं वो थोड़े बड़े ही रहते हैं। हमने अर्थशास्त्र और राजनीति में आंसरों को बहुत छोटा करके दिया है। इतिहास में जरूर थोड़े आंसरों को जो शब्दों के मान से हम अगर माने तो वो थोड़े बड़े होंगे, पर कोई बात नहीं क्योंकि इतिहास में लिखना ज्यादा पड़ता है। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं हम इतिहास के इस पेपर की। और निम्नलिखित कथनों के लिए सही विकल्प चुनिए। तो पहले में आएगा प्राकृत, दूसरे में आएगा जाति, तीसरे में आएगा भक्ति परंपरा, चौथे में आएगा आपका 1911, इसके बाद आएगा रविन्द्रनाथ टैगोर और इसके बाद आएगा लॉर्ड लिन लिथियागो। इसके बाद देखते हैं रिक्त स्थान। मौर्य काल में दान दी हुई भूमि को क्या कहते थे? तो मौर्य काल में दान दी हुई भूमि को ब्रह्मदेव बोलते हैं। ठीक है, ब्रह्मदेव, ब्राह्मण, ब्राह्म्य भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ब्रह्मदेव लिख देता हूं, ब्रह्मदेव। गुप्त शासक का राज चिन्ह क्या था? गरुड़ वाहन। चिश्ती संप्रदाय की स्थापना भारत में किसने की थी? मोइनुद्दीन चिश्ती ने। मोइनुद्दीन चिश्ती ने। जो ऋण अकबर किसानों को आवश्यकता पड़ने पर बीज, औजारों तथा पशु खरीदने के लिए देता था, उसे क्या कहा जाता है? देखिए इसके बाद जो है ये ऋण वाला तो अभी हमको मिला नहीं है। इसके बाद वाला देखते हैं, संथालों को बसने के लिए दिए गए भूभाग को क्या कहते हैं? तो कहलाता है दामिन एक कोह कहलाता है। दामिन भी लिख सकते हैं, दामिन एक कोह कहलाता था, दामिन एक कोह। पांचवी रिपोर्ट का उद्देश्य भारत में किसको क्रियान्वित करता कहे, तो वो किसको क्रियान्वयन करता है वो भी देख लेते हैं।
इसमें यह लिख सकते हैं कि पांचवी रिपोर्ट का उद्देश्य भारत में ब्रिटिश क्रियाकलापों को क्रियान्वित करना था। किसको? ब्रिटिश क्रियाकलाप या ब्रिटिश प्रशासन को क्रियान्वित करना था, ये लिख सकते हैं हम इसके अंदर। आगे देखते हैं, उसके बाद देखते हैं सही जोड़ी बनाइए। तो सही जोड़ी बनाइए में सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था, मलिक मोहम्मद जायसी, पद्मावत, मोहम्मद शौकत अली, खिलाफत आंदोलन, खान अब्दुल गफ्फार खां, खुदाई खिदमतगार चाल, मुंबई में बहुमंजिला इमारतें होती है और राइडर्स बिल्डिंग कलकत्ता में बनाया गया महल। इसके बाद एक शब्द में उत्तर, तो पहले का आएगा फयान, दूसरे में चार आश्रम कौन कौन से, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। जैन मत में अस्तेय का क्या अर्थ है? चोरी न करना। सोलहवीं शताब्दी में नब्बे प्रतिशत लोग गाँव में रहते थे, नब्बे प्रतिशत आएगा। कॉर्नवालिस कोड कब बना? सत्रह सौ तिरानवे में। अंग्रेजों ने फोर्ट जॉर्ज का किला कहाँ बनवाया? चेन्नई में। और पूना समझौता हुआ था 24 सितंबर 1932 को। उसके बाद अगर सत्य सत्य की बात करें तो पहला सत्य, दूसरा सत्य, तीसरा सत्य, चौथा सत्य, पांचवा सत्य, छठा सत्य। अब बात करते हैं प्रश्न उत्तर की एक एक करके। मौर्यकालीन इतिहास के प्रमुख स्रोत बताइए। तो आइए शुरुआत करें प्रश्न उत्तर की। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को क्लिक कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी से मिल जाए। तो हल करते हैं हम प्रश्न उत्तरों को। देखिए प्रश्न पूछा है, मौर्यकालीन इतिहास के प्रमुख स्रोत कौन कौन से थे? तो मौर्यकालीन इतिहास के प्रमुख स्रोत थे मेगस्थनीज, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, शिलालेख और महावंश, दीपमाला, दिव्यवंदन, बौद्ध ग्रंथ, ये सब मौर्य काल के क्या थे? प्रमुख स्रोत थे। सिर्फ नाम लिखना है आप लोगों को, नाम लिखना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं लिखना है। मेगस्थनीज, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, शिलालेख, महावंश, दीपमाला, दिव्यवंदन, बौद्ध ग्रंथ मौर्य काल के संबंध से बहुत जानकारी प्राप्त रखते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। इसके बाद प्रश्न नंबर सातवां, प्रश्न नंबर सातवां पूछा है परीक्षा में, सनातन धर्म में पुरुषार्थ के कितने प्रकार का वर्णन है? सनातन धर्म में पुरुषार्थ के चार प्रकार का वर्णन है, अर्थ, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। ये चार नाम लिखने हैं आपको, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये चार प्रकार का वर्णन है सनातन धर्म में। इसके बाद प्रश्न, ये तो हो गया आपका प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर आठ का उत्तर देखते हैं।
जो आपका प्रश्न नंबर आठ है, वो है प्रभंजलिका कौन थी? तो प्रभंजलिका पत्थरों से बनी एक महिला की दुर्लभ विशिष्ट संरचना थी, जो त्रिभंग मुद्रा में खड़ी है। ऐसा कहा जाता है कि ग्यारसपुर में पाई जाने वाली यह मूर्ति आठवीं से नौवीं शताब्दी के बीच की है। इस उत्कृष्ट मूर्ति के बारे में यह कहा जाता है कि यह जंगल की देवी है। तो शालभंजिका, सॉरी प्रभंजिका नहीं, शालभंजिका शालभंजिका पत्थरों से बनी एक महिला की दुर्लभ विशिष्ट संरचना है मतलब एक मूर्ति है। ठीक है? तो ये हो जाएगा आपका प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर नौ देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ पूछा है, हीनयान और महायान के अंतर स्पष्ट कीजिए। हीनयान महात्मा बुद्ध को अवतार नहीं मानते थे, वे केवल एक महापुरुष मानते थे। जबकि महायान जो थे वो बुद्ध को ईश्वर के समान मानकर उनका अवतार के रूप में पूजा करते थे। हीनयान शील और समाधि प्रधान थे, जबकि महायान करुणा और प्रज्ञा प्रधान थे। तो दो पॉइंट आप लोग लिख सकते हो इसमें, ये हो जाएगा आपका प्रश्न नंबर नौवा। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर दसवें की। देखिए प्रश्न नंबर दसवां है, गुरु नानक की शिक्षाओं का वर्णन कीजिए। गुरु नानक की शिक्षाओं का वर्णन करना है, इसमें दो बातें हैं। पहली है, ईश्वर सर्वव्यापी है और इंद्रियों से परे है। ईश्वर सर्वव्यापी है और इंद्रियों से परे है, इतनी यहाँ तक ही लिखना है पॉइंट नंबर एक। और फिर पॉइंट नंबर दो बताता हूँ। पॉइंट नंबर दो है, आत्मा समर्पण ही ईश्वर प्राप्ति का एकमात्र साधन है। आत्मसमर्पण ही ईश्वर प्राप्ति का एकमात्र साधन है। तो दो पॉइंट हो जाएँगे, ईश्वर सर्वव्यापी है और इंद्रियों से परे है और आत्मसमर्पण ही ईश्वर प्राप्ति का एकमात्र साधन है। तो ये दो पॉइंट आपको इसमें लिखना है। ये प्रश्न नंबर दसवां पूरा हो जाएगा। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारहवें की। प्रश्न नंबर ग्यारहवा है, पांचवी रिपोर्ट क्या है? भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन तथा क्रियाकलापों में एक हजार दो पृष्ठों एवं 800 से अधिक परिशिष्टों की एक रिपोर्ट सन 1813 में ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी, जिसे पांचवी रिपोर्ट कहा गया था। बस इतना ही लिखना है आपको। पांचवी रिपोर्ट कहा गया था। इस रिपोर्ट में जमींदार और रियायतों को अर्जियाँ भिन्न भिन्न जिलों के कलेक्टरों की रिपोर्ट, राजस्व संबंधित सांख्यिकी तालिका और अधिकारियों द्वारा बंगाल और मद्रास के राजस्व तथा न्यायिक प्रशासन पर लिखित टिप्पणी शामिल की गई थी। अगर आप ज्यादा लिखना चाहें तो यहाँ तक लिख सकते हैं बस, अदरवाइज यहाँ तक भी लिखेंगे तो चल जाएगा। तो ये हो गया पांचवी रिपोर्ट। प्रश्न नंबर ग्यारह कंप्लीट। प्रश्न नंबर बारह देखते हैं। प्रश्न नंबर बारह है सारसेनिक शैली की विशेषताएँ। तो ये सारसेनिक शैली की दो विशेषताएँ यहाँ से लिखनी है अपने को, पूरा ऊपर का लिखने की जरूरत नहीं है। यह शैली मुख्यतः हिंदू, मुगल और भारतीय वास्तुकला से प्रेरित है, जिसे विक्टोरिया ब्रिटेन के गोथिक कला तथा नियो क्लासिकल का मिश्रण है। और यह या यूँ कह सकते हैं इसमें सरसैनिक शब्द का इस्तेमाल पुराने रोमानियों द्वारा मरुस्थल में रहने वाले लोगों के लिए उपयोग किया जाता था, या जो अरब के रोमन प्रांत के लोग थे। ये दो पॉइंट आप इसके लिख सकते हैं। ये हो जाएगा आपका प्रश्न नंबर बारह, सारसेनिक स्थापत्य शैली की दो विशेषताएँ। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह, रोलेक्ट एक्ट। रोलेक्ट एक्ट पर संक्षिप्त टिप्पणी। सन 1919 में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में उभर रहे राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलने के लिए एक कानून लागू किया। यह कानून सर सिडनी रोलेट की अध्यक्षता वाली सेडियन समिति की सिफारिश के आधार पर बनाया गया था, इसलिए इसका नाम रोलेक्ट एक्ट रखा गया। रोलेक्ट एक्ट को काला कानून भी कहा गया था। आप यहाँ तक लिखेंगे तो भी चल जाएगा, और दो एक लाइन इसकी बढ़ा सकते हैं। इस एक्ट के अनुसार ब्रिटिश शासन को यह अधिकार प्राप्त हो गया था कि वह किसी भी भारतीय पर अदालत में बिना मुकदमा चलाए उसे जेल में बंद कर सके, और इस कानून के तहत अपराधी को उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने वाले का नाम जानने का अधिकार भी समाप्त कर दिया गया था। मुकदमे के फैसले के बाद किसी अन्य न्यायालय में अपील भी नहीं की जा सकती थी। यहाँ तक आप लोग इसको लिख सकते हैं, और अगर यहाँ तक भी लिखोगे तो भी चल जाएगा, दो नंबर का है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बात करते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह है, उद्देश्य प्रस्ताव में किन आदर्शों पर जोर दिया गया? तेरह दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया और यह एक ऐतिहासिक प्रस्ताव था जिसमें स्वतंत्र भारत के संविधान के आदर्शों की मूल रूपरेखा प्रस्तुत की गई और वह फ्रेमवर्क सुझाया गया जिसके तहत संविधान का कार्य आगे बढ़ना था। इसमें भारत के एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया और भारत को, सॉरी, नागरिकों को न्यायालय तथा समानता एवं स्वतंत्रता का आश्वासन दिया। इस प्रस्ताव में यह वचन दिया गया कि अल्पसंख्यक पिछड़े जनजातीय क्षेत्र एवं दलितों एवं अन्य पिछड़े वर्गों को पर्याप्त रक्षात्मक प्रावधान किए जाएँगे। इतना भी लिखोगे तो आप चल जाएगा इसके अंदर। इसके बाद बात करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की, जो हमारे पेपर का प्रश्न नंबर पंद्रह है, संविधान सभा में दलित जातियों के अधिकारों के संरक्षण के विषय में क्या कहा गया? पहला, अस्पृश्यता को उन्मूलित कर दिया गया हो, हिंदू मंदिरों के द्वार बिना किसी भेदभाव के सभी जातियों के लिए खोल दिया गया और विधायिकाओं एवं सरकारी नौकरियों में निचली जातियों को आरक्षण प्रदान किया गया। ये तीन बातें थी इसमें। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह है, उत्तर मौर्य काल में विकसित राजस्व के विचारों की चर्चा कीजिए।
बड़ा प्रश्न है, तीन पॉइंटों पे दे रखा है। शक क्षत्रप के राजत्व संबंधित सिद्धांत, पहला पॉइंट ये। दूसरा है कुषाण के राजस्व संबंधित सिद्धांत और तीसरा है गुप्त राज शासकों के राजस्व संबंधित सिद्धांत। इन तीन सिद्धांतों के आधार पर यह दिया गया था। तीनों की डिटेल आप लोगों को थोड़ी बहुत लिखनी पड़ेगी, तो इसके अंदर से आप लोग लिख दीजिए। मैं दो बार में बता देता हूं आपको पूरा आंसर, दो तीन बार में करके हम बता देते हैं इसको। पहला आप पहला पॉइंट देख लीजिए, इतना आप पहला पॉइंट लिखोगे चल जाएगा। फिर दूसरा कुषाण वाला, और तीसरा गुप्त शासक का। प्रश्न है अगला, बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य क्या है? यह हमारा प्रश्न नंबर सत्रहवां। चार आर्य सत्य महात्मा बुद्ध ने सारनाथ ने में अपने जीवन का प्रथम उपदेश दिया था। महात्मा बुद्ध ने बताया था कि मनुष्य के जीवन में आदि से अंत तक दुखी दुख है, अतः इस दुख से मुक्त होने के लिए उन्होंने चार आर्य सत्य व अष्टांगिक मार्गों का पालन करने के लिए कहा था। और महात्मा बुद्ध के बताए गए चार आर्य सत्य इस प्रकार है। पहला उन्होंने बोला था कि दुख ही दुख। महात्मा बुद्ध के अनुसार जीवन में दुख ही दुख है। पहला पॉइंट ये। दूसरा देखते हैं, दूसरा पॉइंट है दुख के कारण। महात्मा बुद्ध ने अपने दूसरे आर्य सत्य में दुख का कारण तृष्णा को बताया है। तृष्णा मतलब अज्ञान, जिसके पास ज्ञान नहीं होता है उसको दुख होता है, उनने ये बोला था। तीसरा दुख निरोध। महात्मा बुद्ध के अनुसार दुख से मुक्त होने के लिए उसके कारणों का निवारण आवश्यक है, अतः तृष्णा पर विजय प्राप्त करने से दुखों से मुक्ति प्राप्त की जा सकती है। मतलब अगर आपके पास ज्ञान है तो किसी भी समस्या का हल मिल जाएगा, और अगर समस्या का हल मिल जाएगा तो फिर दुख तो होएगा ही नहीं। चौथा दुख निरोध मार्ग, उसका मार्ग क्या होगा? सीधी सी बात है, ज्यादा से ज्यादा आप अध्ययन करो। दूसरे सॉरी दुख निरोध मार्ग महात्मा बुद्ध चौथे आर्य सत्य के द्वारा दुखों से मुक्त होने अथवा निवारण करने का मार्ग बताते हैं। निर्वाण प्राप्त करने के लिए जो मार्ग महात्मा बुद्ध ने सुझाए हैं उसके आठ अंग है, उन्हें ही अष्टांगिक मार्ग कहा जाता है। ठीक है, तो ये चार बातें हो गई हमारी पूरी इसमें।
जो हमारा प्रश्न अगला है, प्रश्न नंबर 18 जो दे रखा है प्रश्न पत्र में, वो है जजमानी अर्थव्यवस्था, सॉरी जजमानी व्यवस्था का क्या अर्थ है? तो जजमानी प्रथा सत्तरवीं सदी में बंगाल के जमींदार लोहारों, बड़ई, सुनारों को उनकी सेवाओं के बदले में रोज का भत्ता और खाने के लिए नकदी देते थे। यह व्यवस्था जजमानी प्रथा कहलाती थी। तो ये जजमानी प्रथा हो जाएगा आपकी, या जजमानी व्यवस्था ये वाला हो जाएगा। इसी की में हमारा प्रश्न नंबर 18 कंप्लीट हुआ। प्रश्न नंबर 19 देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विराष्ट्र सिद्धांत का क्या अर्थ है? यह किस प्रकार से भारतीय इतिहास की एक मिथ्या धारणा है? द्विराष्ट्र सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार मुस्लिम और हिंदू दो अलग अलग राष्ट्र हैं जिसमें अपनी रीति रिवाज, धर्म और परंपरा है। इसलिए सामा, सामाजिक और नैतिक दृष्टिकोण से मुसलमान को हिंदू बाहुल्य भारत के बाहर अपने अलग मातृभूमि रखने में सक्षम होना चाहिए, जिसमें इस्लाम प्रमुख धर्म है और उन्हें हिंदुओं और अन्य गैर मुस्लिमों से अलग किया जाना। यद्यपि कांग्रेस सैद्धांतिक रूप से दो द्विराष्ट्र के सिद्धांत को अस्वीकार करती रही और मुस्लिम लीग भारत के विभाजन का कारण द्विराष्ट्र के सिद्धांत को ही मानती थी। ठीक है, कांग्रेस नहीं मानती थी पर मुस्लिम लीग मानती थी। द्विराष्ट्र सिद्धांत के अनुसार भारत में हिंदुओं और मुसलमानों के दो अलग अलग राष्ट्र हैं, इसलिए वे एक होकर नहीं रह सकते। यह सिद्धांत इस आधार पर मिथ्या था कि मध्यकाल में हिंदू तथा मुसलमान ने एक साझी संस्कृति का विकास किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर 20। प्रश्न नंबर 20 भी बड़ा क्वेश्चन है, इसलिए हम इसको भी पूरा बताएँगे। बेशरिया और बाशरिया सूफी परंपरा के बीच एक रूपता और अंतर दोनों बातें बतानी है। सबसे पहले समानताएँ देखते हैं। बेशरिया और बाशरिया सूफी परंपरा के बीच एक रूपता या समानताएँ। सबसे पहले इन दोनों ही सिलसिले गुरु तथा पीर की बहुत महत्व देते हैं। मतलब ये दोनों जो सिलसिले हैं, ये दोनों ही सिलसिले गुरु या पीर जो होते हैं उनको महत्व देते हैं। दोनों सिलसिले एकेश्वरवाद के सिद्धांत को मानते हैं, अर्थात दोनों ही ये मानते हैं कि अल्लाह को सर्वोच्च है, सर्वव्यापक है और सर्वशक्ति संपन्न मानते हैं। अल्लाह एक ही उनका सिद्धांत है। दोनों इबादत दोनों इबादत अर्थात उपासना पर बल देते हैं। दोनों ही यह मानते हैं कि अल्लाह की इबादत करने में जन्नत मिलती है। दोनों ही अल्लाह के सक्षम समक्ष समर्पण की सलाह देते हैं और वे शरिया सॉरी बेसरिया तथा बाशरिया के बीच अब असमानता देखते हैं हम। ये पाँच समानताएँ हो गई। अब असमानता देखिए बेशरिया और बाशरिया के बीच में। देखिए, बाशरिया और बेशरिया में अंतर, शरिया का पालन करते हैं, जो बाशरिया होते हैं वो शरिया कानून का पालन करते हैं, शरिया का पालन करते हैं, ये शरिया से बंधे हुए नहीं होते।
बाशरिया सूफी संत गरीबी का जीवन व्यतीत करने में विश्वास रखते हैं और बेशरिया संत ठाड़ बाट का जीवन भी व्यतीत करने में विश्वास रखते हैं। बासरिया सूफी संत खान कहा मतलब आश्रम में रहते हैं और बेसरिया इनका खान कहा में रहना आवश्यक नहीं, ये इसका तिरस्कार करते हैं। बाशरिया इनका राज्य से संबंध था, बेशरिया इनका राज्य से संबंध नहीं था। बाशरिया इनमें वली होते थे, अर्थात ईश्वर का मित्र, वह सूफी जो अल्लाह के नजदीक होने का दावा करता है। और बेशरिया विभिन्न नामों से जाने जाते हैं, जैसे कलंदर, मदारी, मंगल, हैदरी। तो ये हो गया बाशरिया और बेशरिया में समानता और असमानता। अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 21। ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन में अंतर। व्हाइट टाउन और ब्लैक टाउन में अंतर लिखो। व्हाइट टाउन अंग्रेजों के सुरक्षित रहवासी क्षेत्र थे और ब्लैक टाउन भारतीयों के रहवासी थे। व्हाइट टाउन में अंग्रेज ने किले बनाकर विलयबंदी की थी, विलयबंदी की थी और ब्लैक टाउन अव्यवस्थित न खुले रहवासी क्षेत्र थे, अव्यवस्थित थे और खुले रहवासी क्षेत्र थे। Black town sorry white town यह साफ सुथरे और प्रदूषित रहित थे। ब्लैक टाउन में गंदगी और प्रदूषण से युक्त थे। व्हाइट टाउन विलासिता के दर्शन होते थे और ब्लैक टाउन में गरीबी और बदहाल के दर्शन होते थे। तो ये चार टाउन, चार अंतर है ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन में। ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर 21। अब देखते हैं प्रश्न नंबर 22। प्रश्न नंबर 22 था, स्वदेशी आंदोलन से आप क्या समझते हैं? स्वदेशी आंदोलन, विशेषकर यह आंदोलन उस आंदोलन को कहते हैं जो बंग भंग के विरोध में न केवल बंगाल अपितु पूरे ब्रिटिश भारत में चला। इसका मुख्य उद्देश्य अपने देश की वस्तु अपनाना और दूसरे देश की वस्तु का बहिष्कार करना। अंग्रेजों की गुलामी से भारत को आजाद कराने के लिए सात आठ उन्नीस सौ पांच में महात्मा गांधी ने स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की थी। इसके तहत बापू ने देश की जनता से ब्रिटेन में बने सामान, कपड़े, मसालों का बहिष्कार करने का आह्वान किया। स्वदेशी आंदोलन आजादी तक चला और इससे काफी बल मिला। यह महात्मा गांधी का सबसे सफल आंदोलन था। अरविंद घोष, रविंद्रनाथ ठाकुर, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय स्वदेशी आंदोलन के प्रमुख उद्घोषक थे। तो यहाँ पे हमारे 22 प्रश्न पूर्ण होते हैं। तेईसवां जो प्रश्न है आपका, जो आपको मानचित्र में बताना है। तो इसका मानचित्र आप लोग अपनी बुक के अंदर से देख लें, क्योंकि यहाँ पे मानचित्र बताना थोड़ा सा संभव नहीं हो पा रहा था। इसलिए आप लोग मानचित्र को जो है, इसको हल आपकी बुक के माध्यम से कर लें। बाकी हमने सारे क्वेश्चन आप लोगों को इस पेपर में बता दिए हैं और आठ संकाय के हमारे सारे पेपर समाप्त भी हो गए हैं। हम अन्य विषयों के लिए आपको प्रश्न बैंक के वीडियो लगातार हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से दे रहे हैं और देते रहेंगे। आईएमपी क्वेश्चन भी हम एनुअल एग्ज़ाम में देते रहेंगे। सत्रह तारीख से आप लोगों की परीक्षा सत्रह अठारह फरवरी से नाइन्थ और टेंथ की, सॉरी, नाइन्थ, टेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षा है। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें और Chawda sir lecture YouTube channel पर बने रहें। अगर अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन को क्लिक कर ले, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिल जाए। धन्यवाद।